नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि रीरेब डी कैपसूल का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, रीरेब डी कैपसूल को कैसे लेना चाहिए और रीरेब डी कैपसूल की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, रीरेब डी एक ब्रैंड नेम है, रीरेब डी कैपसूल के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है, रीरेब डी कैपसूल के अंदर सॉल्ट कंपोजि पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी डकारे आने पर, सीने में जलन होने पर, पेट में अलसर होने पर, उल्टी आने पर और उल्टी आने का मन होने पर रीरेब डी कैपसूल का उप्योग किया जाता है. Re-rebedy capsule को Dr. Antibiotic दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वज़ज से होने वाले side effects को कम करने के लिए भी लेने की सलाह दे सकता है जैसे दर्थ को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वज़ज से पेट में जलन, पेट में दर्थ या पेट में अलसर हो सकती है इसलिए इन side effects को रोकने के लिए भी Dr. Re-rebedy capsule को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सलाह दे सकता है ज्यादा तर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य side effects में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वज़ज से ये side effects ना हो इसलिए आपका Dr. Re-rebedy capsule को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सलाह दे सकता है इसके अलावा Re-rebedy capsule का उपयोग कुछ medical conditions जैसे gastric ulcer, acid reflux और Jolinger-Ellison syndrome को treat करने के लिए भी Re-rebedy capsule का उपयोग किया जाता है Jolinger-Ellison syndrome एक ऐसी स्थिती है जिसमें पेट में acid का उत्पादन बहुत अधिक होता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले Side effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Re-rebedy capsule की वज़ह से कोई side effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में Re-rebedy capsule की वज़ह से कुछ side effects हो सकते हैं जैसे पेट में दर्ध होना, पेट से गैस निकलना, मुँ में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, शरीर की मासपेशियों या जोडों में दर्ध होना, चक्कर आना वदस्थ होने की समस्या हो सकती है इसके अलावा Re-rebedy capsule की वज़ह से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती है लंबे समय तक Re-rebedy capsule का सेवन करने से यानि कई महीनों या कई सालों तक Re-rebedy capsule को लेने से शरीर में vitamin C, vitamin B12, calcium, iron और magnesium की कमी हो सकती है इसलिए डॉक्तर की सला के बिना Re-rebedy capsule को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए लंबे समय तक या दिन में कई बार Re-rebedy capsule को लेने से औस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है औस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है Re-rebedy capsule की वज़े से औस्टियोपोरोसिस तभी होता है जब Re-rebedy capsule का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से Re-rebedy capsule को ले रहे हैं तो आपको calcium और vitamin D के supplements doctor की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए ताकि औस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके या आपको calcium से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए और vitamin D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनट सुबह की धूप में बैठना चाहिए अब हम discuss करेंगे कि Re-rebedy capsule को कैसे लेना recommended होता है आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को Dr. Re-rebedy capsule को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं Re-rebedy capsule को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए Re-rebedy capsule की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए Re-rebedy capsule का सेवन करना recommended नहीं है लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डोक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Re-rebedy capsule को लेने की सला दे सकता है इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को रीरेबडी कैपसूल को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए. वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका रीरेबडी कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.